कि दिया कमें कर वीस आटरा वीस होगे रहे कर बस लाइव है ना ओके चलो गाइज इन्द लाइब श्रीमिंग आडियो वीडियो चेक कर लो कैसा रहा आप लोग का फर्स्ट लिक्चर बच्चो एनर्जी फोल एक दाम वेरी गट चलो शुरू करते है आज की प्रहुचन के लिए कर दे है याईज गॉड मॉनिंग वापस एकБाइब करेंगे एनर्जी चाहिए प्रहब थोड़ी एosit ने ठीड थ है इनर्जी है फ्ल वापस एक knowledge चाहिए हैई गॉड मॉनिग वेरी घोड सो दोस्तों मै कई जानते हो आप लोग आ याई लोग तो थैंक्फुल तो दे गॉड चालो तो मैं हूँ C.A. अर्षिज जाजू आपका फैकल्टी फॉर C.A. फांडेशन बिजनेस एकनोमिक्स ठीक है तो मेरे बारे में बिजनेस एकनोमिक्स के बारे में हम लोग बाते तो करते रहेंगे और आने वाले जो अपने पांच मेने है उसमें तो हम लोग बहुत बाते करेंगे बहुत बातचीत करेंगे बलाज डे वन पे बहुत इंपोर्टन डिसकेशन होना जरूरी है वेन यू आर एंटरिंग इंटो अ वेरी प्रोफेशनल फील्ड तैस चार्टर अकाउंटेंसी सही है? यस उमीद कर रहा हूँ कि विनु मैं बताया होगा कि where you are right now after qualifying your CA foundation आपको article ship करनी होगी उमीद कर रहा हूँ कि यह सब information आप तक पहुची होगी बराबर बट अब आज के इस session में अभी सबसे पहले जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि हम लोग जो course कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हम लोग course कौनसा course कर रहे ह मैं अब सच्ची बोलो कौनसा course कर रहे हैं मालूम है क्या आप लोग कोछ बच्चे होते हैं ऐसे पदा नहीं सर मेरा दोस्त अहरा दम मैं आ गया साथ में मैं तो आया हूँ उसके साथ ठीक है so हम लोग जो course में इंटर कर रहे हैं दोस्तो that is chartered accountant क्या बोल रहे हैं इसको chartered accountant पदा कि या होगा कि chartered accountant हम लोग CA कर रहे हैं आज day one है full excited, full जोश, energy एक दम बट पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना साता हूँ यह CA लोग करते गया है यहर मैं CA हूँ आप CA बनने वाले हो आज से तीन चार साल बाद आप और मैं एक level पे होंगे आप भी CA मैं भी CA बराबर वाओ, we will all be at the same level CA बनने के बाद मैं भी आपको सवरिया मैं बोलूँगा, chartered accountant है बारी एक दम, बड़ यार यह वो इजद होती भाई इत्ती, मतलब वो जब तू और थोड़ा आगया के जाएगा ना course में और लोग इतनी respect देते ना आखों में से आसू आते भाई, इतनी respect आदत नहीं होती हम लोगों कोई थी, ठीक है, तो यह, chartered accountant के अगर हम लोग बात करें तो माली के क्या ही है chartered accountant, एक live stream में बूल रहा है सर कोई ने, वो half CA series देख्या है मैं, तो उसमें देखा है जागुस्तों भारी है जागुस्तों भी, तो इसे लिए decide किया सर सिय, ऐसा को बहुत मारता नहीं तो मैं, so चलो यह बात बताओ, chartered accountant लोग हम लोग जो करते क्या है बाई, आप लोग आपकी जिंदेगी बना रहे हो इसे, देखो यह ऐसा नहीं है कि बेटा 10th पास हो जा, मजे ही यह आगे, फिर आप डूढ़े मजे किधर है, फिर घर वाले बुले बे मैं CA कर रहा हूँ, तो इस session में discuss करते हैं पहले in the first place, CA करना या नहीं करना, करना है, अरे बट पहले करता गया है CA, वो तो decide कर लेते हैं अपन, यह chartered accountant लोग करते गया है, पैसा चापते हैं, यह डे, उसके लिए पहले पता होना चाहिए कि क्या खाम करते हैं, बोलो, क्या क करते हैं, what does chartered accountant as a profession, what we do, what is our work, so कोई पहले बच्चा बूल रहा है कि सर, हम लोग auditing करते हैं, चलो ठीक है, second बूल रहा है कोई सर, हम लोग accounting करते हैं, चलो ठीक है, financial reporting करते हैं, accounting में आ गया है, चलो ठीक है, हाँ, so taxation services हम लोग provide करते हैं, बेटा GST भी taxi है, direct या indirect, बराबर taxation services provide करते हैं, बताओ और क्या करते हैं, teaching आईसा नहीं हो, teaching तो मतलब तेरे को CA बनाने के लिए मुझे आना पड़ा है, नहीं तो आज मैं भी अपनी practice करता न, तू बोला सर पढ़ाओ economics जर, तो सब छोड़ चार के तेरे लिए आया हैं, as a profession what do we do, consultancy, मतलब we are technically what, business consultancy के जगा, भारी वर्ड बूलू क्या मैं, we are business solution providers, क्या बोला आपने, we are business solution providers, क्या आपकी जिन्दिगी में दर्द है, क्या आप आपके business को लेके परिशान है, फिकर ना करे, मैं हूँ ना, ठीक है, तो ऐसा business solution providers है, legal advisory services देते हैं, live streaming में बोल रहे हैं, हम country की economy चलाते हैं, मतलब ऐसे movie के और serial के dialogue ने चिपकाने के लिए पर, ठीक है, फिर हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्या करते हैं, cost, savings, बराबर, या control करने में मदद करते हैं, बराबर, तो ऐसा बहुत कुछ काम हम लोग करते हैं, advisory services, consultancy, solution providers, वगरे, यह सब हम लोग काम करते हैं, बराबर है, तो पहली बात तो क्या आपको लगता है कि आप लोग यह सब काम करने के लिए तयार हों, नहीं मतलब क्या है ना, यह first thing पता होना चीए, कि हम लोग काम करते क्या है, सर, आज मैं CA Foundation की मैं अभी से Business Economics पढ़ना स्टाट कर दूँगा आप लोगों को, ठीक है ना, आननसर आएंगे आपको अकाउंट्स पढ़ना स्टाट कर देंगे, अंकीता मैम आएगी law पढ़ना स्टाट कर देंगी, बट मेरा सवाल एकदम बहुत important है आज का, यह सब जो का करते हैं हम लोग, बराबर income tax return फाइल करना, consultancy देना, business के solutions प्रोवाइड करना, investment advisory services देना, management services करना, बराबर actuarial, नहीं, क्या बलते हैं उसको, investment banking services, बहुत सारा काम करते हैं हम लोग, सवाल यह है कि क्या आप लोग यह सब काम करने के लिए तयार हो क्या, क्या आपको लगता है कि हाँ मैं इस चीज के लिए बना हूँ, सर मतलब थोड़ा detail में समझाईए, auditing की बात करते हैं, हम लोग audit करते हैं, as a chartered accountant, होता क्या है audit, audit मतलब क्या होता है कि हम लोग जब किसी clients के records को check करते हैं, examine करते हैं, और बताते हैं कि सब सही है या गलत है, उसके हिसाब से लोग उस अपने report के ऊपर विश्वास रखते हुए, decisions लेते हैं कि वबा इस company में पैसा लगाई या नहीं लगाई, लोग जो है companyों को खरीदना है, mergers, acquisitions चलते हैं, उसके लिए chartered accountants due diligence करते हैं, कि ये जो भी profit बता रहे हैं, जितना भी मुनाफ़ा ये है, ये सब सही है य accounting, बड़े-बड़े corporates के accounting करना, जिनका आज सोची ये जियो जैसी company, टाटा जैसी company, इनका accounting करना मतलब कितनी बड़ी जिम्मेदार ये आपके है, छोटा नहीं सोचने का, धंदा करना तो बड़ा करना पुर्शोत्तम भाई, बरना नहीं करना, सही ना बड़ा सोचना है अ पैसा आपका बढ़ेगा, बराबर है कि नहीं, अगर कोई भी legal trouble आया, हम आपको बचा सकते हैं, ये काम करना है कि आप लोगों को, और ये काम करना अगर है, इंट्रेस्ट आ रहा है, तो सवाल ये है, कि सर ये सब काम करने से कितना पैसा कमा सकते हैं आपने लोग, बिकाज अल्टिमेटली जैसे वो बच्चा बोला, कि सर विटैमिन एम, मोस्ट इंपोर्टन विटैमिन, बाकि सर विटैमिन A, B, C, D मिले ना मिले, विटैमिन एम इस वेरी इंपोर्टन, सही है ना एक दम, येस, आपको लगता है हम लोग ये सब काम करके तो इलिस्टिव लिष्ट है, आपको लगता है कि ये सब काम करने से हम लोग को पैसा मिलेगा करके हैं, क्या लगता है आप लोग को, मिलेगा, पक्का, क्योंकि देखो आप मजाग नहीं हो रहा आप ये, अभी बहुत सीरियस हो गए हम लोग, 10th में हम लोग अच्छे से पढ़ा ही क्यों कर पेपर, वो पेपर सिलेक्ट करने के लिए वो कैटेगरी में आना पड़ता है इसके लिए, बढ़ अब सीय में अच्छे से पढ़ा ही क्यों करना पड़ेगा, इधर ना कोई अच्छा कॉलेज है, ना कोई सब्जेक्ट है, किसके लिए, ये अब आपका real phase चालू हो चुका प्रोफेशनल लाइफ स्टार्ट हो गई आपकी, कि आप ये डिगरी आपको आगे पैसा कमा के देगी भाई, समझे रहे बात को, तेंथ की डिगरी पैसा कमा के दिया क्या है, नहीं, ट्वेल्थ की देने वाला है क्या है, नहीं, इसलिए हम लोग किदर आए, C.A. में, ये C.A. करेंगे तो आगे चार पैसे कमाएंगे, तो आपको लगता है हम लोग पैसे कमाते है, चार्टेड अकाउंटेंट अच्छा गासा कमा लेते हैं, इसलिए लगता है आप लोग को, कितना कमा लेते होंगे, कितना कमा लेता है, करेंट रेट के चलो अपना मालूप में क्या आप लोग को, 10-15 लैक्स, मिनिममम 10 लाग रुपे साला ना, कम से कम, आप C.A. बन जाओ, बरावर as a fresher आपको 10 लाग रुपे का package मिलेगा, येसी बोलने की बात नहीं है, ये fact है, अगर आप सिर्फ और सिर्फ intermediate clear कर लो, ठीक है, और आप big force में article chip करो, तो कम से कम आपको 15-20 अजार रुपे का monthly stipend आपको मिलेगा, समझ रहे बात, imagine कि अपना value कितना है, ये सब क्यों बता रहा हूँ, you should get that feeling कि जो मैं कर रहा हूँ ना, बहुत भारी चीज़ कर रहा हूँ, तब जाके इंट्रेस्ट आएगा, तब जाके रोज क्लास को आओगे, तब जाके इतना torture सेन करोगे, तब जाके रोजाना उंवक करोगे, और जल से जल 3-3 साल में सीए बनने की कोशिश करोगे, क्योंकि इंसान को सबसे बड़ा motivation क्या होता है, पैसा, सबसे बड़ा motivation, biggest motivation is what, money, अगर इसा देखा जाए तो आपको बोलूगा, सुबस साथ बज़ा, ए मैंने आ रहा भाई, बट आपको जो बोलूगा, रोज साथ बज़ा आएगा, कल से देर को है ना, फिर 3 साल काम करिये, उसके बाद तो ना लाखों में खेलेगा, बिल्कुल, आपसे पहले आओंगा, जाड यह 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 इसका, दुसरे लेकर आजा फ्रेस से, ओपर से हाँ, ओके, सो क्या बढ़ रहा हूँ मैं, स्काइज दर लिमिट उसके लिए तो सर ऐसा कितना लिमिट है, मतलब क्या है ऐसा है, क्या गरता हूँ मैं आप लोगों को है ना, बताई देता हूँ आज, जैसे मैं अभी टाटा मोटर्स के पास गया है मैं, जाओगे इदर, टाटा मोटर्स अन्यूल रिपोर्ट, अब अन देखते हैं ना, कि इनके financial statements देखते हैं अपने, थोड़ा देखेगे इनके financial statements, समझते हैं ना भई, कि इनका CA कितनी fees लिता है, इनकी audit करने के लिए, देखना है कि आप लोग, कि अरे ये बहुत बारी चीज़ है ना, इनका CA Tata Motors Company, इनका CA audit करने के लिए कितने पैसे लिता है, गेस करो कितने लेते हूँगा, परसेंट में नहीं बटा, परसेंट में नहीं, अपने ऐसा गंदा गाम नहीं करते हैं, अलाउड नहीं अपने को, नहीं सही में आपने, CA Code of Ethics में अपने को, ऐसा percentage percentage allowed, ना, लाख रूपे तो होंगे न, किते, 10 लाख, 20 लाख, 50 लाख, 80 लाख, गर जाएंगा इसमें, कितना भाई, कितना, लोगों बता रहूं आप लोगों, आता के आज के दिन में, आएगा भी, boys and girls, यह balance sheet आई उनकी, और यह अपने, बच्पन में account तो दिखा होगा न, आपने, profit and loss, इसमें खर्चे दिखाते हैं, टें, टेडें, रुको, आप, आता के आज के तारीक में, पच्का होगे हैं, यह आया, आया ने यह दर, यह देखुड़ा, कितना दिखरा है, audit fees, excluding GST, audit fees for financial statements, in other capacity, tax audit, taxation matters, auditor's remuneration, देखने के आपने, देखुड़ा, only 5 रुपे, 2 रुपे, 50 पैसे, क्या आया, only this much, only 5 रुपे, रुपे, इन, क्रोर्स, पांच करोर तो सिफ कंपनी का audit करने के लिए ले रहे भाई, chartered accountant, कितना पांच करोर, एन, भाई, क्या बोल रहा हूँ मैं, एक client का, ये सिफ, अब ये जो chartered accountant firm रहेगा, ये सिफ एक क्लाइंट तुड़ी रहेगा, इसके पस, और ये तो एक client का, एक साल की fees है, पांच करोर, ऐसा अगर दस client भी हो गए उसके पस, बस ना हो गया ना, एक साल के लिए sufficient है, एक साल के लिए, अरसल हमारा जिंदगी सेटल हो जाएगा इसमें तो, पचास करोर मिल गया, खतम ना भाई, लग रहेगा, अभी भी करना चीए, यार इतना पैसा, और यार, नहीं, यार, मिरको नहीं चाहिए, इतना पैसा, सही है ना भाई, crazy it is, so, फिर से, let's come back to this, क्या करना फिर, decide करना है, CA करना है करके, करते चलो, देखते हैं, सही है, yes, so, once this is then decided, कि ओके भाई, पता है कि ये काम करते हैं, ये काम हम लोग कर सकते हैं, आप लोग क्या होता है ना, कि आप लोग थोड़ा जेंजी किड्स है, आप लोग को थोड़ा ऐसा, glamour, fun, मस्ती, मजा, पैसा, ये सब चाहिए आप लोगों को, तो क्या होता है ना, वक्त के साथ साथ, अपने को अपना, जो बच्चो को क्या चाहिए, वो उनके सामने अगर portrait किये, तो you guys are very smart, you work according to that, I believe that, क्योंकि मैं इतने, मैं 11 साल होगे मेरे को पढ़ाते पढ़ाते हैं, I have seen the transition, transition मतलब मैं खुद जैसा student था, मैं, फिर मैंने जब बच्चो को पढ़ाय और अभी अभी, यह refined product है आप लोग, तो मैंने एक बात जो observe करी आप लोगों में, वो यह है, कि सर अगर हमें आप goal बता दो ना, एकदम clearly, और पता है कि यह चीजे करने से यह चीजे होने वाली है, तो आप सब कुछ करेंगे, आप लोग एकदम भारी है, आप लोग को पत नहीं में यह क्यों कर रहा हूं, तो यह चीजे करने से मेरा यह फाइदा होने वाला है, तो आप जीजान लगा देंगे, बराबर के नहीं, so that is why, first it was very important for you to understand कि as a chartered accountant, जो आप जिन्दगी में बहुत सारे aspirations लेके चल रहे हो, कि सर मुझे एक बहुत बड़ा आदमी बनना है एक luxury car खरेतनी है, एक घर होना है, आलीशान घर होना है मेरा, बराबर मम्मी बापा को जल्दी रिटायर करना है, अपनी एक अच्छी lifestyle जीनी है, देश विदेश घूमना है, बराबर यह सब आपके aspirations है, तो बस मैं आपको बता रहा हूँ, यह सब आपके जो dreams है, यह इस course से माध्यम से, आप लोग क्या कर सकते हो, इसको achieve कर सकते हो, और यह सी बोलने के लिए नहीं, यह मैं आपको facts और numbers के साथ भी बता रहा हूँ, घर जाके आप research भी कर सकते हो, कि कोई भी किसी भी company का, जो आपको लगता है, छोटी company या बड़ी company, audit report ले लेना उसका, उसमें accountants, आप search कर लेना, आपको मिलेगा वहाँ पे, और जो numbers आप देखोगे, आप बोलोगे भाई, हाँ, मैं इसलिए बना हूँ करके, बट देखो, जबरदस्ती, अगर कोई आपको pressurize कर रहा है, if this is not your passion, if this is not your field, you think कि यह मेरा cup of tea नहीं है, मेरे को नहीं करने कहीं है, तो article chip में, बहुत hard work कराते हैं, बट वो कहते हैं न फिर ultimately, जब कोईला बहुत pressure में आता है, तब ही जाके वो हीरा बनता है, और तब ही उसकी value है, तो आज जो हम लोग को एक करोड़ो रुपे मिल रहे हैं, यह लाखो रुपे हम लोग जो एक एक client से कमा रहे हैं, वो कैसे, वो chartered accountant holds much value than that of the prime minister himself, यह उनके खुद के शब्द है, तो सोचिए आप, sounds interesting, क्या आप लोग फिर committed हो इस particular पूरे जर्नी के लिए, पक्का, yes sir, तो जब यह बाते हम लोग decide कर लेते हैं, तो अब क्या होता है न, अब यह सब चीजे जो अपने को करनी हैं, तो यह सब किस से related हैं, अभी हम लोग ने decide कर लिया है, हमने promise कर लिया है कि हाँ भाई, sir, हम लोग से यह करने वाले, किसी का इसा है कि नहीं, sir, मेरा मन बदल गया करके, कोई भी नहीं, इधर live streaming में, okay, sir, भाई, जाता हूँ ऐसा, ने, कोई भी नहीं, सब लोग है, सब active है, तो अब यह सब जो बा बिजनेस के लिए न, बराबर, यह सब जो काम हम लोग जो कर रहे है, यह it is in relation to what, business, यह सब काम business के related हो रहा है, आज हम लोग audit किसका करेंगे, एक business का, आज हम लोग accounting किसका करेंगे, एक business का, आज हम लोग taxation consultancy देंगे, वो किसको, business को, बराबर है कि नहीं, हम लोग solutions provide यह खर्चे बचाने है, यह सब किसका काम कर रहे हम लोग, business का, बराबर है कि नहीं, तो यह सब जब business का काम कर रहे है, तो आपको नहीं लगता है कि business कैसे होता है, business में क्या चीज़े आती है, यह सब के बारे में अपने को जानकारी होनी चाहिए, और इसलिए, at the entry level, at the foundation level, आपको एक subject आता है, जिसका नाम है, business economics, this is not just economics, dear friends, it is business economics, जो मैं आपको पढ़ने वाला हूँ, तो आप समझे है पहले कि यह subject जो है ना, आप लोग यह subject अब क्यों पढ़ रहे हो, अब आपको मैंने क्या बताया, पहले तो हम लोग ने decide कर लिया कि okay sir मेरे को CA करना है, पहल ने बोला बिल्कुल करने का है sir, फिर अब उस subject के अंदर, foundation के अंदर, एक subject है, वो कौन सा, business economics, now let's come to that, कि यह subject मैंने क्यों पढ़ना चाहिए, क्योंकि सारा जो काम हम लोग करने वाले है, भाई यह किस related करने वाले है, यह business related करने वाले है, देखो, आप लोग जो है ना, ज इतने number secure करने है, मैं marks के लिए पढ़ाई कर रहा हूँ, वो attitude आपका 10th और 12 तक ठीक था, कि मेरे को है ना, marks के लिए पढ़ाई करनी है, मेरे को इसको maghap करना है, इसको रट्टा मार लेना है, यह सब चीज़े कब तक ठीक थी, 10th 12 तक ठीक थी, अभी ऐसा नहीं चलेगा, यह सब चीज़े, अगर आप इसका purpose समझ लोगे, अगर आप समझ लोगे कि real world में, real life में, यह सब अगर मैं काम करूँगा, तो इस सब का मुझे क्या फाइदा होगा, तो आपको automatically पढ़ने में interest आएगा, चीज़े आपको ध्यान रहेगी, और जब चीज़े पढ़ने में interest स्टार आएद, ध्यान लगेगा, मन लगेगा, automatically आप answers भी तो लिख क्या आई सकते हो न सब, क्या बोलते हैं सही है कि नहीं है, बराबर हैं, यस, तो इसलिए हम लोग को business economics भी पढ़ना है, है कितने marks का, कुछ जादा mark नहीं है, है कितने, only hundred marks, only hundred marks, बस that's it, and that two chapters किते, भी नहीं है कुछ भी है, कितने chapter रहें, 10, only, बस, चुटर पुटर एकदम, बहुत easy है रहे, so, 100 number, और chapters कितने भाई, chapters है, 10, और उसके बाद, pattern कैसा है, इसका, paper pattern कैसा है, एरे एकदम बढ़िया है, गोले मार के आना है, एमसी के, 100 number, 10 chapter, गोले मार के आना है, चार option दिये जाएंगे, अकडवकड बंबे बो, बड़ाबर के नहीं, इसमें से select करना तो 80, 90, पूरे 100, 100 out of 100 score कर सकते हैं, इसमें आप लोग, बट ये कब possible हो सकता है, आपको concepts ध्यान में रखना है, इसका आपको जो level of understanding ये है, जो paper pattern होता है, MCQ, इससे हम लोग क्या expect करते हैं, कि बच्चा अपने logical reasoning develop कर सके, चार option देंगे ना वो आपको, चार option में से कौन सा सही है, आपको ये logically उसके उपर आना है, आपको, समझ मैं है आपको, so only 10 chapters, pattern is MCQ, best है एक तम, आपको कुछ भी ऐसा learn करने की ज़रूत ही नहीं, आपको, write a short note, what are the features of, explain the characteristics of, कैसा गुस्ता अतना इसे, ऐसा कुछ भी नहीं है, you understand the concept, उसको detail में पढ़ लिया, बस खतम हो गया, मजजानी life है, समझ मैं है आप लोग को, yes sir, तो हम लोग बात करेंगे, सबसे पहले, इसके, introduction के बारे में, chapters में हम लोग क्या-क्या बात्चित करेंगे, 10 chapter में है, देखेंगे कितनी band बजेगी, या orchestra बजेगा, आईए जड़ा देखते हैं, study material, new scheme, foundation, business economics, paper 4, ये रहा आपके सामने initial pages, सबसे पहले, बात करेंगे, about what, introduction to business economics, economics क्या होता है, और business economics क्या होता है, जैसे आप समझ ये for instance, for example, आपकी 12th की exams खतम हो गई, बराबर किने, कितने खुश थे आप, finally 12th खतम भाई, खुश थे ना, खुश तो बहुत थे, फिर आपने आपके ममी बापा को बोला, कि मेरे को अभी तोड़ा ब्रेक लेने का अभी, मेरे को तोड़ा चिल करने का है, बराबर है इसा बोला आपने, आप लोग अभी 12th में हो, कि 12th हो गए या आप लोगी, 12th में, बाकी सब का हो गया ना, बराबर है, एक दो जनका बाकी है, तो इसा फ्यूचर में बुलेगा तो, कि अभी मेरे को जो है ना, तोड़ा इसा ब्रेक लेने का है अभी, I want to enjoy, तो ममी बापा को बोलोगे, पापा मेरे को पैसे दो, ममी मेरे को पैसे दो, मेरे को एना, थोड़ा enjoy करने का है, दोस्तों के साथ chill करने का है, wipe करने का है मेरे को, ठीक है ना, तो पापा ने आपको बोले, कि ये ले बेटा, 1000 रूपे, जा जीले अपनी जिन्दगी, डाइरेक क्या बोला, जीले अपनी जिन्दगी, आप वो 500-500 के दो नोट देख रहे हो, पापा के पास देख रहे हो, 500-500, जीले अपनी जिन्दगी, अरे मेरे को क्या क्या करने का है जिन्दगी में, मेरे को पहले तो दोस्तों के साथ, वो मूवी बहुत दिनों से pending थी, वो देखने का है, मेरे को शॉपिंग करने का है, मेरे को दोस्तों के साथ, पार्टी को जाने का है, मेरे को ट्रेक पे जाने का है, गुमने के लिए, मेरे को कितना कुछ करने का है, अरे बाबा, हजार उपे दिये, और क्या बोल रहे हैं, जा बेटा, जी ले अपनी जिन्दगी, बहुत टेंचन है रे बाबा, क्या लगता है आप लोगों जी लोगे आप लोगे आपकी जिन्दगी, फिर क्या करोगे पापा को बोलोगे ये रको आपके 1000 रुपए वापस नहीं चाहिए मेरे को, नहीं खेलना मेरे को ये गिम, ऐसा बोल दोगे, पापा को वापत दे दोगे 1000 रुपए, सर पागल होगे, घर है लक्षमी को कौन ठुकराता है क्या सर, कुछ भी बोल रहे है सर, फिर अब क्या करोगे, आपको तो कितना कुछ करना है, आपको तो कितना कुछ करना है भाई, बट फिर 1000 रुपए में कैसे करोग क्या करेगा भाई दू हां और पैसे मांगेगा तेरे को लगता देंगे तेरे को रियलिस्टिक बाते करने का भाई नहीं देते मेरे को आज तक नहीं देते बमी बापा मेरे नहीं देते और पैसे मांगेगे बोलेगे ये भी दे दे वापस निकल हाँ क्या करेंगे plan कम करेंगे बहुत आगे जाएगा तो बहुत आगे जाएगा बहुत उशारे तो वो क्या बोल रहा है सर सर मैं अपनी जो इच्छाए है बराबर उसको मैं अभी sacrifice करूँगा सर मैं कुर्बानी दूँगा सर दिल पे पतर रखके और वो बहुत लेगा सर ठीक है ट्रेक पे नहीं जाऊंगा सर ठीक है सर दो कपड़े कम खरीद लूँगा शौपिंग नहीं करीद लूँगा शौपिंग नहीं करूँगा बट सर उसके साथ पार्टी पे तो जाना है मेरे को मैं पालिटी को तो जाऊंगा सर सर मैं मूवी देखना है, मूवी तो देखूंगा से यह क्या कर रहा है यह आप समझने की कोशिश करो यह manage कर रहा है यह चीज़े समझ रहा है क्या और यही बात जो है न अपने को economics सिखाती है क्या management मैं जहाना बीजनेस की बात कर रहा है तो जो भी बात होगी बीजनेस की होगी एक्जांपल्स आप क्योंगे बा adhered को business के तरफ लेके जाएंगे हम लोग कैसा manage कैसा करने का उसको कि पाईसा कम है बहुत सारी चीज़े करनी है तो क्या करेगा बाई क्या इसे fit करेगा इस चीज़ को कि जो सबसे ज़्यादा जरूरत मन्द है जो जिसकी सबसे ज़्यादा जरूरत है सर पहले वो चीज़ करूँगा जो least है जो इतनी matter नहीं करती सर trick पे नहीं गया तो नहीं गया सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं है बड़ सर मेरे को movie तो जाने का है सर मेरे को दोस्तों के साथ party को जाने का है तो वो तो मैं करेगा सर मेरे को shopping अगर जरूरी है तो वो पहले करेगा करेगा के नहीं तो यह management है तो economics teaches you all these things about management it is said that इंसान की जो मांगे है वो असीमित है human wants are unlimited बराबर के नहीं एक want आपकी पूरी हो गई नहीं तुरंत आपकी दूसरी want क्या हो जाती है आ जाती है we are never satisfied we are never contended with what we have हम लोग कभी भी संतुष्ट नहीं होते है एक अपनी जरूरत पूरी हो गई तुरंत अपनी क्या हो जाती है दूसरी जरूरत सामने आ जाती है तो यह सब करने के लिए भाई vitamin M तो लगेगा न लगेगा के नहीं लगेगा और वो जो resources है अपने पास क्या लगता आप लोग को resources limited है क्या unlimited है limited है घर आले बोलते है न पैसा के पेड़ पे उगता है क्या because why they know boss कि your wants will be unlimited but the resources that we have with us is what limited so how are you going to satisfy all your wants tell me sir we cannot अब मेरी want है मेरे को एन आइपोन 15 लेने का है मेरे को मैं लिया अब जैसे आइपोन 15 लिया अब ऐसे लिया अब एक want satisfy होगे अब तुरंत क्या होता भी दूसरी want आ जाती है जार अगर घड़ी भी मिल जाए तो यार मज़ा आ जाओ है पापा को बोला पापा घड़ी भी दिला तो बोला एक देगा जहापड पाइसे पेड़ पेने रोकते इसी को हम लोग business में लेके आते है business में हम लोग को बहुत सारी चीज़े करनी होती है हम लोग को product development करना होता है हम लोग को marketing करनी होती है staff है expansion है diversification है कितना कुछ चीज़े अपने को business में करना होता है बट इन सब के लिए वापस से पैसा लगेगा के नहीं तो आप समझे ये सब manage करने के लिए आपको कौन सा subject सिखाएगा भाई economics नहीं business economics तो आपने भले ही 12th में economics पढ़ा होगा बट जिस नजरिये से हम लोग आज पढ़ने वाले है वो अलग होगा तो it is about what business economics समझ मैं है आप लोग को so that is what in the introduction topic we'll be understanding and फिर उसके बाद अलग-अलग economies होती है capitalist, socialist, mixed बराबर government का कितना involvement होता है नहीं होता है उसके हिसाब से हर एक देश की economy अपने problems कैसे solve करती है उसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे so that we'll be discussing in what the very first chapter introduction में sounds interesting yes sir उसके बाद आते है second theory of demand supply and consumer behavior में theory of demand supply and consumer behavior मेरे को business करने का है और मेरे को business करने का है तिर्फ या मेरे को उसको successful business करने का है हाँ important is कि I just don't want to do business what I want to do is a successful business और आप समझे है ये businessmen बहुत उशार रहते हैं एकदम भारी रहते हैं ये लोग बराबर है इतना दिमाग लगाते हैं इतना दिमाग लगाते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते हैं एक simple बात में बताता हूं आप लोगों को आज ये apple business कर रहा है apple business कर रहा है न क्या है इस phone में हम लोग आज इतने वीडियोस देखते हैं बराबर के नहीं हम लोग इतने memes देखते हैं उसके इतने लोग उसको roast करते है company को देखते हैं आप लोग youtube पे रोजाना वीडियोस आते बराबर क्या न आया कुछ भी ने copy paste safe type c charger आया nonsense कुछ भी ने आलग बट फिर भी भाई आपको पता है यहाँ पे मैं आपको दिखा दाऊ क्या लिगा है यहाँ पे आइफोन 15 pro max delivery डिले तिल नवेंबर 15 हमारे आनन सर को अंकिता मैं को भी लेने का है मिलने रहा है मैं कुछ सर को shortage है phone का का बात कर रहे है सर हाव ना रिभागा shortage है क्यों सर इतनी वह अंकर डिमांड है phone की क्या बात कर रहे सर नया कुछ नहीं है न सर phone में बट फिर भी demand भहुत जादा है ओवर बूक हो गया है company ने सोचा नहीं था उतना demand है देखो apple iphone 15 pro max delivery डिले तिल नवेंबर भाष साब ऐसा क्या सर मतलब का इसा बारी ना कुछ भी नहीं नहीं बना है इन लोगोंने और फिर भी इतना भी कर रहे है that is the brand that they have created the image that they have created समझ रहे है बात को तो यह जो हम लोग देखते है ना यह business करने का तरीका है इनका आप movies देखते है ना movies में कभी आपने देखा BMW में चोरी करके कोई जा रहे है नहीं BMW, Mercedes, Audi में सिर्फ आपको hero लोग दिखेंगे allow नहीं करते है वो company कि चोर लोग इसकरेंगा इसको क्योंकि वो brand का image अना वो affect होता है समझ मैं है आप लोग वो status symbol बनाया है उसने तो ऐसी कुछ चीज़े जो है ना यह businessman को सोचना है आज के तारीक में यह phone फिर भी अभी क्यों विकता मैं आपको बताता हू status symbol बनाया एक तो पहले ओनिग एन आइफोन लोगों को लगता है लोग किस्तों में खरीद रहे भाई किड्निया बेच बेच के खरीद रहे बड़ क्यों करीद रहे लोगों को दिखाना है apple company को क्या फरक पड़ रहा है खरीदो बड़ apple company को मालूम है वो क्या बोलते है मसत है ना camera दे दो इनको एक अच्छा बड़ी आसा आज के लोगों को क्या चाहिए बड़ी आसा camera चाहिए फोटो कीचने का है उन लोगों को सही बात है कि ने एक दम यस सर उसके बाद हम लोग hotel में जाना है अपने को खाना खाने के लिए चलो यह तो बहुत बहुत बड़ा example बोल दे हमने चोड़ दो इसको अपन अपना एक दम छोटू-पोटू example लेते हैं आज अपने को जाना है hotel में खाना खाने के लिए बराबर कौन से hotel में जाने का बता है मैं दो option से रेस्ट करता हूँ आप लोगों को एक ऐसा hotel जिसमें ऐसा कुछ असे shady place है कैसा shady अंदेरा अंदेरा ऐसा कुछ असे dark बट खाना एक नंबर एक नंबर खाना है और दूसरा जगा अईसा बहुत भारी instagramable जगा है कैसा instagramable जगा ऑखना इत्ता बड़ियान नहीं है आप कहां जाओगे कहां जाओगे कहां जाओगे दिल से बोलो दिल से बोलो जो चुपर है सार जो फोटोजनिक जगा होगी न इंस्टाग्रामेबल जगा होगी न काना तो क्यों के चलेगा आरे बट चार लोगों को बताना पड़ेंगा न बहुत बारी जगा है में स्टार्बक्स इसलिए जाते हैं अभी यह जो मैं कॉफी पी रहा न माली यह कित्ते की कॉफी यह 20 रुपे के कॉफी है 20 रुपे के कॉफी है मैं आपको टेस्ट कराता हूँ और सेम जाके वापस स्टारबक्स में पीना सेम टेस्ट आएगा मज़ाग नहीं कर रहा हूँ भाई बट स्टारबक्स जाके फोटो डालने का स्टेटस मैं तो क्या करता फिर एक बार कप लेके आना दस दिन रोज फोटो डालने का उसके अलग-अलग जगा पर किसको पता चल रहे but try to understand this is business this is business ये demand हो रहा है demand मुभारको क्या हुआ है demand हुआ है पर किदर गया मेरे को बात नहीं तो ये सब अपने को successful demand अगर create करना है तो कैसे करेंगे भाई ये अमबानी आदानी ये सब पढ़के गए है मेरे से नहीं business economics और लोग ने क्या पढ़ा है ये सब ये business economics पढ़के गए है समझा गया तो इसके अंदर हम लोग को ये सब पढ़ना पढ़ता है कि what determines demand किस वज़े से लोग demand करते है fashion, taste, preferences बराबर के नहीं habits बराबर उसके बाद consumer behavior consumer behavior अगर किसी चीज़ में उसको ज़्यादा मज़ा आ रहा है तो उसको ज़्यादा खरीदी करेगा तो इसलिए आज के तारीक में consumer behavior के लिए भी second अपना chapter दिख रहा है कि आपको second theory of consumer behavior तो वो study करके business man अपना क्या करता है business आगे बढ़ाता है consumer behavior को study करता है वो आपको मालूम है one plus phone मालूम है आपको जब वो launch हुआ था ना one plus it was only an online sale only था वो see वो online available था one plus के store नहीं थे मालिक one plus mobile phone है उसका store नहीं था आपको अगर खरीदने का है तो उसको क्या करने का आपने online ये order करने का अब phone की कीमत है पचास अजार साट अजार अस्ती अजार अन बिना phone हाथ में लिए उसके features देखे कैसा order करेगा भाई में but it was online only फिर वो company को समझा theory of consumer behavior कि भाई लोग तो ले रहे बट अगर उसका और sale बढ़ाना है ना तो लोगों को इस particular phone का experience देना पड़ेगा तो उसके बाद one plus ने experience stores launch किये experience store मतलब one plus के showrooms mobile phones के store दिखते ना आपको one plus के वो क्यों आए उनका intention यह नहीं है कि वहाँ से हम लोग को mobile phone बेचना है उनका intention यह है कि एक दुकान ऐसी होनी चाहिए जिसमें अगर लोग one plus लेने की इच्छा रखता है तो वो iPhone हाथ में ले उसके features उसको feel करें तब फिर वो खरीदेगा that is theory of consumer behavior लोग study करते हैं इंसान को क्या चाहिए क्या नहीं उसके इसाब से product का delivery होता है तो यह कैसे होना चाहिए कैसे हमने study करना चाहिए यह हम लोग theory of consumer behavior में study करेंगें और फिर जो हम लोग को demand है जिसका लोगों को चाहिए तो उसके इसाब से हमने कितना supply करना चाहिए वो हम लोग study करते है तो ऐसा अपने को यह theory of demand and supply में सिखाय जाता है from business perspective समझ मैं आगा आप लोग को अरे यह chapters पढ़के हैं मैं आपको क्या बता रहो मजाक नहीं कर रहो हम लोग कल से start करेंगे न तो जब यह chapters पढ़ोगे न आप आपके घर में अगर business होगा न तो उसको guarantee दे रहो हूं मैं उसको आप नहीं उचाहिए उपर लेके जा सकते हो guarantee दे रहो हूं हम लोग यह theory पढ़ेंगे न यह इसका practical application आप आपके business में कैसे करोगे मैं बता सकता हूं आपको और आप उसको आगे लेके जा सकते हो आज मैंने lecture start किया मैंने क्या बोला आप लोगो को कि ऐसा ऐसा पढ़ना है अपने को यह यह goal है आप लोगो का because that is the consumer behavior यही बोला था न मैंने मैं आपका mindset समझता हूं तो मैं जो भी आपको पढ़ाऊंगा उसके इसाब से पढ़ाऊंगा बराबर कि नहीं मैं class में आया आपको ऐसे लगा कि कोई teacher ऐसा मतलब भाई economics का कि हम लोग ऐसे पढ़ने वालेक्दम ऐसा normal ऐसे यह हो मैं 20 साल की उमर है मेरी भाई येड़ा है क्या 11 साल होगे पढ़ाते-पढ़ाते 20 साल की उमर है मेरी तो आपको ऐसे लगए यह नहीं आपको लगएगा ऐसा की दोस्त पढ़ा है क्योंकि teacher पढ़ाया और दोस्त पढ़ाया है किसका अच्छे से समझ में आता है तो वाई नोट टीचर बिकम अ फ्रेंड दें कंज्यूमर बिहेवियर भाई तुम समझ रहा है कि बात को अगर मैं तुम्हारे साथ एकड़म फ्रीली पढ़ाऊंगा हास खेलके मजा करके एकड़म मस्ता बाते लाते करके एकड़म अपन सर के साथ बात करते सकते हैं तो आप डाउट्स आपके पूछ सकते हैं आपके मन में कोई भी शंका या संकोच नहीं होगी न तो यह सबसे क्या सी कामने बिजनेस आप ग्रो कर सकते हो वाई स्टेडिंग वाट कंज्यूमर बिहेवियर आई बात समझ में आता है उसके बाद theory of production and cost अब आपकी demand आपको पता है होने वाली है आपको पता है कि ऐसा product consumer को चाहिए और उसको supply करना है तो अब production भी करना पड़ेगा तो कितना produce करें अननेसरी बहुत जादा करके चलेगा नहीं बहुत कम करके भी चलेगा नहीं तो theory of production and cost सीखेंगे फिर उसके बाद क्या price पर बेचना है वो भी तो देखना पड़ेगा अलग-अलग market में अलग-अलग price पर बेचना है तो यह अपना fourth chapter में आएगा national income एक अलग chapter है फिर business cycle की business में उतार चड़ा हो तो आते रहते ना तो अगर business में उतार आया है बराबर की नहीं अगर हम लोग अपना business slow हो रहा है economy में slow down है तो ऐसे case में हम लोग ने क्या decision लेना चाहिए जब हम लोग top पे है तो हमने क्या करना चाहिए तो यह सब आपको कौन बताएगा यह business cycle बताएगा ने तो इंसान को पता नहीं चलता भाई मेरे business का एकड़म lowest point आ अब मैं क्या करू भाई क्या करू यह सिखाएगा त business cycle सिखाएगा यह सब business की बाते है कैसे आज तक इतने सालों से टाटा टॉप पे है अंबानी टॉप पे है ऐसे क्या कर रहे है यह लोग उनको पता है कि कौन से cycle पे कैसे क्या decisions लेने है तभी तो इनके business में कभी downturn नहीं आता ना भाई आया तो भी वो उसको क्या कर लेते है तुरंत recover कर लेते हैं यह पढ़ते हैं यह लोग आपको एक सही बात बता हूँ business economics यह chartered accountants के subject का topic है ही नहीं यह management का subject है यह अगर आपके दोस्त अगर कोई BBA या MBA कर रहे होंगे ना उनको पूछना क्या तेरे को economics है क्या उनका किताब खुलना आपको दिखेगा यह सब उन बनिया पढ़ते हैं यह सब एक तरफ फिर let's come to the more interesting topics public finance जब आपको भी CA बनने के बाद मानलो कोई government में आपको कभी कुछ काम करना है जैसे आप CA बन गए वो परिनीती चोप्रा गास्बन कुण अरे प्रियंका चोप्रा नहीं रहे अब भी शादी हुई ना चड़ा जी है चाटड़ अकाउंटेंट है वो भी पता है आप लोगों को बढ़ाच सरक मलब आप government के वो उसके अंदर ना आप आम आदमी party में है ना भाईया हो तो उन्हें इन सब का knowledge होना चीए ना आप आप भी अगर सीए बनने के बाद सोचा आपने कि भाई आपन भी है ना देश के विकास के लिए आपन भी कुछ करना चाहते हैं and if you enter into that stream तो आपको नहीं लगता कि आपको इन चीज़ों का knowledge होना चाहिए क्या बोलता सही बोल रहो ना तो आपको public finance का बारे में पता होना चाहिए market fail हो गया तो government ने क्या करना चाहिए market को फिर से revive करने के लिए तो यह आपको शिखाऊंगा मैं फिर उसके बाद money market पैसा आज बोल दिया मित्रों पांसो आजार के note बन मित्रों दो आजार की note बन what will मित्रों do later on आप लोग को यह money को concept समझ में आना चाहिए यह सरकार क्यों कर रही है हम लोग बाहर रहे के अपने को idea नहीं होता कि सरकार यह monetization re monetization demonetization यह सब कर रही है बट इसके पीछे का science क्या है why did government ban 2000 रुपी notes now what is the reason behind this black money पांसो आजार का और वो एकदम ऐसा चोटा reason है बट उसके बाद 2000 के note black money का अब भी तो आया ना market में 2000 तो it is about money supply money supply के वज़े से purchasing power purchasing power से लेके inflation यह सब बात है उसके अंदर तो अपन सिवाइसा नहीं आज अज अपन जब चार लोगों में बातचीत करेंगे न सिव अपन क्या बलते आरे यार government 2000 का भी बन कर दिया क्या इनको अक्कल नहीं आरे अक्कल अपने को नहीं है अपन को पता नहीं है money market में कैसे क्या होता क्या है समझ रहे गया हाफ knowledge is very dangerous तो यह सब इधर मिलेगा सब अब बता रहा हूं आज आपको क्या बता रहा हूं कि how much interesting the topics are अभी तो उपर उपर से बोड़ और मैं बहुत बोल रहा हूं इसके लिए आपको बहुत तोड़ा से गुसा रहे मेरे पर भाई बस करना अभी कित्ता बोलेगा आ रहा है न गुसा आने दुख कोई बात नहीं बट आपको यह जब समझे लाना यह समुंदर कितना खुबसूरत है तो उसमें न डूपके नईयां पार करने में बहुत मजा आएगा नेक्स्ट इंटरनेशनल ट्रेड आज अपने जो एक्स्टरनल अफेर्स मिनिस्टर है जै संकर साब क्या लेवल पर बाते करते हैं कब सुनाया उनको बराबर तो इंटरनेशनल ट्रेड इंटरनेशनल रिलेशन्स इंटरनेशनल अफेर्स मैनेज करना बहुत सिंसिटिव ब लोको को आपका कल चल के कोई Klient होगा जो Export-Import में Deal कर रहा होगा उसका Majority Business Export का है या तो RAWlud में इंपर्ट कर रहा है तो उसने क्या चीज़े करनी चाहिए को कैसे पता हो कई कि लगे अच्छा कुछ पढ़ने वाले हम लोग के dejar हो कि हम लोग CA में अभी ऐसा वो जैसे टुटुल-पुटुल चोटा-चोटा पढ़ते था ऐसा कुछ नहीं अभी अभी बहुत भारी पढ़ना है अपने को अपना जो knowledge base से अब वो amplify होने वाला है उसके बाद Indian economy ये तोड़ा इतियास में लेके जाएंगे आपको कि 1950 से लेके 1991 और 1991 के आगे तिल डेट how the economy progressed पूरा अपना history planning commission 1947 में आजा दी फिर planning commission five year plans फिर चाइना के साथ war पाकिस्तान के साथ war फिर global recession 1991 में economic reforms तो वो सब इसके अंदर आता है ऐसा तो ऐसा complete package इस चैप्टर का ही है sounds good interesting yes sir so ये जो है ये सारी बाते हम लोग ये इन दस चैप्टर में हम लोग business economics में पढ़ने वाले हैं ठीक है तो आप बात करते हैं मैं कौन हूँ syllabus के बात क्योंकि that was more important I believe दो मिनिट मेरे बारे में बता देता हूँ मैं हूँ CA अर्शिद जाजू ठीक है मैं पिछले 11 साल से पढ़ा रहू ठीक है तो आपको कोई टेंशन लेने की जरुदत नहीं है और फाइनल लेवल पर ऑडिट पढ़ाता हूँ ठीक है तो जब आज आप मुझे मिले हो तो अपना जो ये सिल्सिला है मैं आपको CA बनते तक देखूंगा मैं आप लोगों को तिल्ड़ CA final हमारा साथ रहेगा from foundation to enter to final but short short goals को अचीव करेंगे तब जाके अपना long term goal अपन अचीव करेंगे ठीक है class में मैं आपको किस तरीके से पढ़ाऊंगा जैसे अभी मैंने एक गंटा इतनी बातचीत करी तो मैं आपको वस बता दू कि हम लोग एकदम ऐसा comfortable महोल में पढ़ेंगे ठीक है बिल्कुल भी ऐसा आप एकदम ऐसा street face बना के एकदम बहुत ज्यादा stress में ऐसा पढ़ने का ने देखो पढ़ने का पढ़ने का बट enjoy करके पढ़ने का मैं पढ़ाऊंगा enjoy करके पढ़ाऊंगा बराबर एक नहीं एकदम मेरी class में रहोगे तो एकदम ही relaxed रहना बट फैल मत जाना एकदम कि बाते ही करेंगे हम लोग पढ़ाई से related हम लोग concepts को enjoy करेंगे concepts को feel करेंगे उसमें महोल बनाएंगे ठीक है ना concepts को boring नहीं बनाएंगे हम लोग so उसे साब से पढ़ेंगे जब मैं आपको आपको examples दूँगा मैं आपको कि जिससे हम लोग जो text में पढ़ रहे है वो real life में ये companies कर रही है और वो कैसे अपना business आगे बढ़ा रही है वो सारी बाते हम लोग सीखेंगे practically पढ़ेंगे तो इसका फाइदा क्या होगा अपने को कि हमारे दिमाग में वो concepts क्या हो वो concepts अपने दिमाग में चिपक जाएंगे ठीक है तो हम लोग course को फिर अलग से learn करने की जरूरत नहीं पढ़ेगी तो ऐसा हम लोग पढ़ेंगे आपको economics के लिए एक अलग से 100 pages का book आपको बनाना पढ़ेगा क्या करना पढ़ेगा आपको 100 pages का एक अलग से book बनाना पढ़ ऐसा मत करना law का आदा और economics का आदा, accounts का आदा, match का आदा, ऐसा नहीं चलता इदर, 100 pages का minimum आपको book लगेगा जिसमें हम लोग क्या करेंगे जब हम लोग lectures conduct करेंगे तो उसके साथ साथ आपकी summary notes हम लोग बनाएंगे, charts बनाएंगे, diagrams बनाएंगे, तो वो सब काम हम लोग करे ठीक है, जैसे आपने देखा होगा कि मैं अभी जब ये notes बना रहा हूँ, बराबर है, तो आपको दिख रहा है कि मैं अलग-अलग colors use कर रहा हूँ, so जब मैं पढ़ाता हूँ, तो I use a color scheme, कि क्या चीज़े highlight होनी चाहिए, कैसे वो presentable होना चाहिए, क्योंकि देखो, एक दो color के, और आपके साथ stick notes भी होना बहुत जरूरी है, जिससे कि कुछ important points होते है, तो हम लोग ने खुद के लिए scribble करना है, और वहीं पे वहाँ पे चिपका देना है, समझ में आए, stick notes का वैसे हम लोग use करेंगे, और सबसे important बात, जो आपको दिल पे पत्तर रखके हा बुलना पड़ेगा, कि आपको रोजाना class आना पड़ेगा, guys in the live streaming आपको रोजाना lecture अटेंड करने पड़ेंगे, एकदम sincerely पूरी श्तधा निष्ठा और इमानदारी के साथ, क्योंकि आप समझ ये चाहे फिर वो maths हो, law हो, accounts हो, या economics हो, एक भी अगर आपका session में सोजाता ह है, तो फिर क्या हो जाता है, अगले session में हम लोग वापस से एकदम blank हो जाते है, कि भाई, ये क्या हो गया, क्योंकि हर दिन एक नया concept होता है, उससे आगे वो linked होता है, तो फिर नजरहटी, दुरगटना, घटी, ऐसा होगा, ठीक है, बोलो, yes, so with this, I take your leave, that's it for today, कल मिलेंग कल मेरा lecture होगा, at 12.45, most probably 12.30, 12.45 को मेरा lecture होगा, to 131.45, ऐसा slot रहेगा, और ये time slot में अंकिता माम का lecture रहेगा, आज अंकिता माम के कुछ personal issues के वज़े से, उनका lecture post lunch होगा, अभी इस lecture के बाद तुरंती आनंसर का lecture होगा, बट कल से, ये slot में किसका lecture होगा? अंकिता माम का, फिर उसके बाद होगा हर्शत सर का, post lunch होगा आनंसर का, ओके, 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 चालो, so thank you very much guys, have a great great